दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज़ को देखेंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक ज़रूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आप बिहार के किस ज़िले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। बड़ी खबर में देखिए, बीपीएससी शिक्षक भर्ती में दूसरे राज्य के अभ्यर्थियों को आरक्षण नहीं, बिहार डोमिसाइल वाली शर्त हटी। जी देखिए, मुख्य सचिव आमिर सुबहानी ने साफ़ किया कि शिक्षक नियुक्ति में देश के सभी राज्यों के अभ्यर्थियों को मौका मिलेगा, सिर्फ़ बिहार के स्थायी निवासी को ही मौका देना असंवैधानिक होगा, इसलिए शिक्षक नियुक्ति नियमावली में बिहार के निवासी होने की शर्त हटा दी गई है। हालाँकि उन्होंने यह भी कहा कि दूसरे राज्यों के अभ्यर्थियों को आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा, आरक्षण सिर्फ़ बिहार के स्थायी निवासियों को ही मिलेगा। आपको बता दें कि मुख्य सचिव ने सोमवार को पुराना सचिवालय के सभागार में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा की जा रही शिक्षक नियुक्ति में बिहार राज्य के स्थायी निवासी की शर्त हटा दी गई है। इस शर्त को रखना व्यवहारिक और कानूनन संभव नहीं है। आर्टिकल 16 में बिल्कुल स्पष्ट है कि राज्य के अधीन किसी नियोजन एवं पद पर जन्म स्थान अथवा निवास स्थान आदि के आधार पर कोई नागरिक अपात्र नहीं होगा। अगर ऐसी कोई प्रक्रिया शुरू होगी तो यह संवैधानिक भी होगा। उन्होंने कहा कि बीपीएससी द्वारा पहले भी तीन बार उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे और 2000 में शिक्षक नियुक्ति के लिए परीक्षा ली गई थी। उस समय भी यही नियम था कि देश का कोई भी नागरिक परीक्षा में भाग ले सकता है और चयनित हो सकता है। यह नियमावली वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में ही बनी थी। इसमें भी बिहार का स्थायी निवासी की शर्त नहीं थी। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में पंचायती राज ऑफिसर के दो सौ छियासठ पदों पर भर्ती निकली। जहाँ देखिए, पंचायती राज विभाग बिहार ने बिहार पंचायत सेवा के तहत सेवानिवृत्त प्रखंड पंचायत राज पदाधिकारियों की सेवा संविदा पर लिए जाने के लिए भर्ती विज्ञापन निकाली है। बिहार पंचायती राज अधिकारी भर्ती के लिए कुल दो सौ छियासठ पदों पर योग्य अभ्यर्थियों की नियुक्ति की जाएगी। देखिए, बिहार सरकार पंचायती राज के इस भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। इच्छुक और योग्य अभ्यर्थी सत्रह जुलाई दो हज़ार तेईस को शाम पाँच बजे तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। भारतीय विज्ञापन में कहा गया है कि चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति एक वर्ष के लिए की जाएगी। इसके लिए अधिकतम आयु सीमा पैंसठ वर्ष है। संपूर्ण चयन प्रक्रिया का प्रबंधन पंचायती राज विभाग द्वारा किया जाएगा। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में आईटीआई का रिज़ल्ट हुआ जारी। बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा ने industrial training institute competitive examination test के नतीजे व रैंक कार्ड जारी कर दिए हैं। जिन अभ्यर्थियों ने आईटीआई प्रवेश परीक्षा में भाग लिया है, वे official website B C S C board dot Bihar dot government dot in पर जाकर अपना रिज़ल्ट व रैंक कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। अभ्यर्थी 2023 का रिज़ल्ट दो तरीकों से चेक कर सकते हैं। अभ्यर्थी जिलावार रैंक कार्ड और ओपन मेरिट रैंक कार्डों से रिज़ल्ट चेक कर सकते हैं। दोनों में अभ्यर्थियों को अपना रोल नंबर व date of birth login detail के रूप में देना होगा। बड़े घर में देखिए, तेजस्वी यादव पर CBI charge sheet, land for job घोटाले में लालू राबड़ी के बाद डिप्टी सीएम पर भी आरोप पत्र। जहाँ देखिए, सीबीआई ने लैंड फॉर जॉब यानी नौकरी के बदले ज़मीन लिखवाने के कथित घोटाले मामले में बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव के खिलाफ आरोप पत्र दाखिल कर दिया है।
दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में दाखिल ताजा आरोप पत्र में तेजस्वी यादव और कंपनियों समेत सत्रह का आरोपी बनाया गया है। रेलवे में लालू यादव के कार्यकाल में नौकरी के बदले जमीन लिखवाने के कथित घोटाले के मामले में पिछले साल अक्टूबर में पूर्व रेल मंत्री लालू यादव, पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी, सांसद मीसा भारती समेत अन्य के खिलाफ आरोप पत्र दाखिल किया गया था। विपक्षी दलों की एकता मीटिंग से पहले तेजस्वी यादव ने 14 जून को आशंका जताई थी कि उनका नाम भी चार्जशीट में जोड़ा जा सकता है। इस मामले में यह दूसरा आरोप पत्र है और इसमें तेजस्वी के अलावा लालू और राबड़ी का नाम शामिल है। चौदह अन्य लोगों के भी नाम शामिल है। सीबीआई सूत्रों ने बताया कि मामले में आरोप पत्र दाखिल होने के बाद सामने आए नए दस्तावेज और सबूत के आधार पर यह आरोप पत्र दाखिल किया गया है। वहीं सूत्रों ने कहा कि लालू परिवारों के सदस्य के अलावा सीबीआई ने मामलों में एक नई इन्फोसिस्टम और कई बिचौलों को भी नामजद किया है। आरोप पत्र विशेष सीबीआई अदालत में दाखिल किया गया है। बड़े घर में देखिए लालू यादव का बड़ा बयान, महाराष्ट्र के बाद नरेंद्र मोदी की नजर बिहार पर, लेकिन नीतीश और हम सफल नहीं होने देंगे। महाराष्ट्र में एनसीपी में टूट पर बिहार में सियासी वार पलटवार शुरू हो गया है। आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने कहा कि महाराष्ट्र की घटना के बाद भाजपा की नजर बिहार पर लग गई है, लेकिन यहाँ उसकी दाल नहीं गलने वाली है। एमपी तोड़ने की कोशिश हो रही है, बिहार में इन्हें हिलने डुलने नहीं देंगे। बिहार से ही इनका सफाया शुरू होगा। बिहार तो उड़ती चिड़िया को भी हल्दी लगा देता है। हम सभी इकट्ठा होकर हर चुनौती का सामना सफलतापूर्वक कर सकते हैं। लालू ने कहा कि आज आरक्षण खत्म करने की साजिश हो रही है, राम रहीम के बंदों को लड़ाने की साजिश हो रही है, भाई भाई में नफरत फैलाने की कोशिश हो रही है। आज देश टूट रहा है, लोकतंत्र खतरे में है। नरेंद्र मोदी चारों तरफ डाका डाल रहे हैं, पर बिहार में हम उन्हें नेस्तानाबूद कर देंगे। लालू ज्ञान भवन में उदयकांत लिखित नीतीश कुमार की जीवनी का लोकार्पण करने के बाद लोगों को संबोधित कर रहे थे, जिसमें यह बातें कही है। बड़े कर में देखिए सावन के लिए सज धज कर तैयार पटना के शिवालय, शिव भक्त आज से करेंगे जल अभिषेक, मंदिरों को होगा रुद्र अभिषेक। भगवान शिव का प्रिय मास सावन मंगलवार यानी आज से पूर्व आषाढ़ नक्षत्र और येन्द्र योग में शुरू हो रहा है। उन्नीस वर्ष के बाद इस बार मालामास होने से उनसठ दिनों का सावन रहेगा। इसमें कुल आठ सोमवार होंगे। जुलाई में चार व चार अगस्त मास में पड़ेंगे। मालामास वाला सावन अठारह जुलाई से सोलह अगस्त तक रहेगा। इधर सावन माह के लिए राजधानी पटना के शिवालय सज धज कर तैयार है। मंदिरों में सफाई व अन्य तैयारियां पूरी हो गई है। उन्हें रंगीन रोशनी से सजाया गया है। मंगलवार यानी आज शिव भक्त जल अभिषेक करेंगे। मंदिरों में लगने वाली भीड़ को देखते हुए प्रशासन ने व्यवस्थाओं को अंतिम रूप दे दिया है। वहीं देखिए शिवालय और मंदिरों में भगवान शिव का रुद्र अभिषेक मंगलवार यानी आज से शुरू हो जाएगा। इसके लिए विशेष तैयारी किया गया है। पटना जंक्शन स्थित महावीर मंदिर में आज पैंतालीस शिव भक्त रुद्राभिषेक का अनुष्ठान संपन्न करेंगे। महावीर मंदिर में सुबह पाँच बजे से रात दस बजे तक चलेगा।
बड़े घर में देखिए, बिहार से श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए चलेगी पांच जोड़ी स्पेशल ट्रेनें, रेलवे ने जारी की शेड्यूल। जहाँ देखिए, श्रावणी मेला के अवसर पर श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए रेलवे ने पटना आसनसोल, पटना जसीडीह, रक्सौल, भागलपुर व गोरखपुर देवघर के बीच श्रावणी मेला स्पेशल ट्रेनों का परिचालन शुरू कर दिया है। इसके अलावा सुल्तानगंज स्टेशन पर पांच जोड़ी ट्रेनों का दो मिनट का ठहराव भी दिया गया है। बता दें कि जीरो तीन पाँच ग्यारह आसनसोल पटना तीन जुलाई से तीस अगस्त तक सोमवार व बुधवार को आसनसोल से साढ़े चार बजे खुलकर ग्यारह पचपन बजे पटना में पहुंचेगी। वापसी में यह ट्रेन पटना आसनसोल चार जुलाई से इकतीस अगस्त तक मंगलवार और गुरुवार को पटना से एक पंद्रह बजे खुलकर अगले दिन साढ़े आठ बजे आसनसोल पहुंचेगी। वहीं दूसरी ट्रेन जीरो तीन छः सौ अंठानबे गया जसीडीह पाँच जुलाई से इकतीस अगस्त तक प्रतिदिन गया से आठ बजकर पचपन बजे खुलकर ग्यारह पैंतालीस में पटना पहुंचेगी और पटना से ग्यारह पचपन में खुलकर अगले दिन पाँच पैंतालीस बजे जसीडीह पहुंचेगी। और देखिए जीरो पाँच पाँच सौ आठ रक्सौल भागलपुर प्रतिदिन रक्सौल से पाँच पंद्रह में खुलेगी और दूसरे दिन दो बजकर तीस मिनट में भागलपुर पहुंचेगी। वहीं भागलपुर रक्सौल प्रतिदिन भागलपुर से साढ़े चार बजे खुलकर अगले दिन तीन पंद्रह में रक्सौल पहुंचेगी। और देखिए दानापुर और साहेबगंज दोनों तरफ से नौ जुलाई से सत्ताईस अगस्त तक प्रत्येक रविवार को गाड़ी संख्या जीरो तीन दो सौ छत्तीस और जीरो तीन दो सौ पैंतीस दानापुर साहेबगंज दानापुर इंटरसिटी एक्सप्रेस के समय एवं ठहराव के अनुसार चलेगी। बड़ी खबर में देखिए, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की जीवनी पर लिखी किताब का हुआ लोकार्पण, दिव्यांग पर खर्च होगी रॉयल्टी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की जीवनी पर लिखी किताब नीतीश कुमार अतरंग दोस्तों की नजर से सोमवार को ज्ञान भवन में पूर्व सीएम लालू प्रसाद यादव ने लोकार्पण किया। नीतीश कुमार के मित्र उदयकांत की ओर से लिखित इस पुस्तक की रॉयल्टी दिव्यांग पर खर्च करने की घोषणा की गई है। इस दौरान दिव्यांगों की सहायता के लिए कई लोगों ने दस हजार रुपये देकर किताब खरीदी है। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए भाकपा पोलित ब्यूरो के सदस्य सुभाषिनी अली ने कहा कि गांव का मुन्ना कैसे मंत्री बना, यह किताब उसकी कहानी है। राज्यसभा सांसद मनोज झा ने कहा कि जीवनी अगर दोस्त लिखे तो वह जीवंत हो जाती है। कहा कि लालू व नीतीश की कोई भले ही कितनी भी आलोचना कर ले पर उनको इग्नोर नहीं कर सकता है। बड़े खबर में देखिए, बिहार में अगले 24 घंटे के दौरान भारी बारिश का अलर्ट। बिहार में मानसून की सक्रियता अभी जारी रहेगी। अगले 24 घंटे के दौरान उत्तर बिहार, दक्षिण मध्य, दक्षिण पूर्व और दक्षिण मध्य बिहार में जबरदस्त बारिश का आसार है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक राज्य के पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, मधुबनी, शेखपुरा, नवादा, लखीसराय, मुंगेर में भारी से भारी बारिश और जमुई, सुपौल, शिवहर, पूर्णिया, किशनगंज, अररिया, गोपालगंज, सीतामढ़ी, कटिहार और भागलपुर में कुछ स्थानों पर भारी बारिश होने की संभावना है। वह देखिए, फिलहाल बिहार में मानसून के लगातार सक्रिय बने रहने का पूर्वानुमान है। अभी बिहार में दो ट्रफ लाइन गुजर रही है, इसकी वजह से मानसून सक्रिय है। कमोबेश अगले 48 घंटे तक यही मौसमी दशा बने रहने का पूर्वानुमान है। वहीं आगामी पाँच दिन तक बिहार का तापमान करीब करीब ऐसा ही रहेगा। मानसून की बारिश दो दिन बाद कुछ कम हो सकती है, लेकिन पूर्वानुमान है कि बारिश का दौर जारी रह सकता है।
बड़े घर में देखिए, कांवरियों के ठहरने के लिए मुफ्त में घर जैसी व्यवस्था, जानिए सरकार ने कहां कहां किए हैं इंतजाम। जहाँ देखिए, बिहार सरकार ने कांवरियों के लिए दवा, एम्बुलेंस, पेयजल, रोशनी, सुरक्षा व ठहरने की मुकम्मल व्यवस्था की है। सुल्तानगंज रेलवे स्टेशन से लेकर दुगमा गेट झारखंड बॉर्डर तक कांवरियों के लिए तमाम व्यवस्था सरकार की ओर से की गई है। सुल्तानगंज में सरकारी धर्मशाला को तैयार कर दिया गया है, जबकि भागलपुर, मुंगेर व बांका तीन जिलों में कांवरियों को सहूलियत के लिए ठहरने का प्रबंध किया गया है। कच्ची कांवरिया पथ बिहार से झारखंड बॉर्डर तक करीब छियासी किलोमीटर है। इसमें से सबसे अधिक के करीब बावन किलोमीटर कांवरिया बांका जिला के अंतर्गत आने वाले कांवरिया पथ पर चलते हैं। कांवरियों के लिए जगह जगह पर धर्मशाला और शेल्टर तैयार किया गया है। धर्मशाला के निकट कई जगह टेंट सिटी बनाए गए हैं, जहां सैकड़ों बेड लगाए गए हैं। महिला श्रद्धालुओं के लिए भी स्पेशल बेड लगाए गए हैं। वहीं देखिए, कांवरियों के लिए जर्मन हैंगर तकनीक से वाटर और फायर प्रूफ टेंट तैयार किए गए हैं। निजी कंपनियों के हाथों ने सरकार ने इसका काम दिया था और कांवरियों के लिए निःशुल्क रहेंगे। यहाँ कांवरियों को विश्राम करने के लिए फोल्डिंग खाट, डनलप बेड, चादर, तकिया वगैरह दिए जाएंगे। शौचालय व आरओ वाटर भी निःशुल्क किया गया है। बड़े घर में देखिए, गांवों में बेरोजगार युवक बनेंगे ट्रांसपोर्टर, नीतीश सरकार ला रही है ये योजना। ज्यादा कि अब गांवों के बेरोजगार युवक भी ट्रांसपोर्टर बनेंगे। नीतीश सरकार उन्हें ऐसा करने में मदद देगी। ये बेरोजगार युवक गांवों से लेकर शहरों तक अपनी गाड़ियां दौड़ाएंगे। एक ट्रांसपोर्टर के रूप में उनकी भी पहचान बनेगी। सबसे बड़ी बात तो यह होगी कि सपने पूरे करने में पैसों की बाधा आड़े नहीं आएगी। सरकार उनके लिए खास योजना ला रही है। इस योजना से हर साल लगभग सैंतीस सौ युवकों को सहायता देने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। परिवहन विभाग मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना के तहत युवाओं को वाहन की खरीद पर भारी भरकम सहायता देगा। इसमें प्रत्येक पंचायत में सात लाभुकों को वाहन खरीद पर अनुदान की व्यवस्था की गई है। चयनित लाभुकों को वाहन खरीदने के लिए खरीद मूल्य का पचास फीसदी या अधिकतम एक लाख रुपए अनुदान की व्यवस्था है। बड़े घर में देखिए, बिहार में भारी बारिश से उफान की ओर गंगा, सोन और पुनपुन नदी का भी बड़ा जलस्तर, अलर्ट पर है प्रशासन। राज्य में भारी बारिश के बाद नदियों का जलस्तर भी बढ़ने लगा है। पिछले 24 घंटे में नदियों के जलस्तर में 8 से 10 सेंटीमीटर की बढ़ोतरी हुई है। हालांकि गंगा समेत कई नदियां अभी भी खतरे के निशान से लगभग सात मीटर नीचे है, लेकिन जलस्तर में बढ़ोतरी का सिलसिला जारी है। खासकर गंगा नदी का जलस्तर सभी जगहों पर बढ़ रहा है। आपदा प्रबंधन से जुड़े अधिकारियों का कहना है कि नेपाल में होने वाली बारिश के कारण बिहार के कई नदियों के जलस्तर में वृद्धि हो रही है। हालांकि सोन नदी का जलस्तर स्थिर है, जबकि पुनपुन नदी का जलस्तर बढ़ रहा है। अधिकारियों का कहना है कि नदियों के जलस्तर में अभी बढ़ोतरी होने की संभावना है। गंगा सोन बाढ़ सुरक्षा प्रमंडल दीघा की रिपोर्ट के मुताबिक गंगा, सोन और पुनपुन नदियों का तटबंध पूरी तरह सुरक्षित है। में देखिए, बिहार के यूनिवर्सिटी में होगा नया सिलेबस, अब वेद पुराण और वसुवेद कुटुम्बकम का पाठ पढ़ेंगे छात्र, राजभवन ने जारी किया अधिसूचना। बिहार में अब यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं को वेद पुराण, भारत वर्ष की अवधारणा और कुटुम्बकम का पाठ पढ़ाया जाएगा। राजभवन की तरफ से राज्य के अलग अलग यूनिवर्सिटी को भेजे गए नए चार वर्षीय स्नातक पाठ्यक्रम में नई चीजें शामिल की गई है।
इसके बाद इतिहास से स्नातक करने वालों को वेद, पुराण, स्मृतियां आदि के बारे में भी पढ़ना होगा। राजभवन की ओर से फिलहाल दो सेमेस्टर का सिलेबस जारी किया गया है। दरअसल राजभवन द्वारा भेजे गए सिलेबस में इतिहास के छात्रों के लिए टाइम और स्पेस की भारतीय अवधारणा, ब्राह्मणी, खरगोष्ठी, पाली और अवहट्ट लिपि का विकास, भारतीय भाषाओं और बोलियों का विकास जैसे विषय भी पढ़ाए जाने की बात कही गई है। जबकि राजनीति विज्ञान में छात्रों को वैश्विक राजनीति के बारे में पढ़ाया जाएगा। हिंदी में छात्रों को लोक साहित्य और परियोजना मूलक हिंदी पढ़ाई जाएगी। दर्शन शास्त्र में समकालीन भारतीय दर्शन के बारे में अध्याय होंगे। वहीं इस सिलेबस के साथ इसके संबंध में पुस्तकों का भी उल्लेख किया गया है।